तो आप सभी को YouTube के बारे में तो पता ही होगा कि आप YouTube पे वीडियो अप्लोड करके पैसे कमा सकते हो लेकिन अगर आप एक MusicCNR के वला पे गाना त्यार कर सकते हैं तो मैं आपको बता दो कि आप सिरफ गाना अप्लोड करके भी पैसे कमा सकते हो और हम आपको यह पे छोटे- डाउनलोड कर रहा है और साथ में आप उसके पैसे भी मिलेंगे उनके डाउनलोड के उपर आज के इस वीडियो को पूरा देखेगा बहुत मैनत से हम आपके लिए टूटरल करके लेकि आ रहा हूं और अगर आप इस वीडियो को देखते तो आपको 100% इसका benefit देखने को मि पर पास चाहिए mobile हो या फिर computer हो आप आपके mobile से भी और computer से भी दोनों से ही आपके खुद के सोंग YouTube पे या फिर किसी भी platform पे चाहिए वो music सावन हो या फिर वो कोई गाना application हो या फिर iTunes हो कोई भी application हो उस platform पे आप खुद का music add कर सकते हो और वहां पे अगर उस music को कोई भी सुनता है और अगर आपका music viral भी हो जाता है तो आपको उसके पैसे मिलेंगी जी हाप इस वीडियो में देखने के बाद आपको सारी ब website के बारे में जो किन सभी से linked है मेरे कहने का मतलब यह है कि आपको एक ऐसी website बताओं अगर आप इसके उपर song upload कर देते हो तो आपकी जो song है वो सभी की सभी platform पे automatically upload हो जाएगी वो आपका जो copyright है वो जो यह website है आपको यह website copyright देगी जिसकी वजह से अगर आपका music कोई भी use क करता है तो आप उसको directly copyright भी दे सकते हो यहां से आप उसको directly set भी कर सकते हो कि आपको कितने पैसे चीए आपके एक playback पे तो जो website है उसका नाम है यह पे fresh tunes तो आपको चाहद यूटूब पर यह वीडियो आज से पहले नहीं देखने को मिली होगी तो मैं यहां पर सर्च कर ल तो आप करिपया करके उनके जासे में बिल्कुल भी ना फसे और सिरफ आप fresh tunes.com को ही खोलेगा यह वीडियो बिल्कुल भी sponsor नहीं है आपको मैं पहले बता देता हूं तो उसके बाद देखिए आप fresh tunes को पर click करोगे और click करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसी website open होके आ जा और यहां पर आप song upload करते हो तो इसके आपको पैसे मिलते हैं और साथ में उन सरी platform पर भी आपका song release कर दिया जाता है तो आप release date भी fix कर सकते हो बहुत सारे feature है जो कि आने वाली वीडियो के अंदर आपको आगे बता रहा हूं तो यहां पर आप देख सकते हो बहुत सारे इस लेकिन हो सकता है कि 24 गंटे के अंदर आपको यहां पर album वगार करके दे दे और उसके बाद बोल रहा है कि get money from iTunes अब आप आईटून से भी पैसे कमा सकते हो और यहां पर आपको जो है feedback from user यह आप users के feedback में देख सकते हो जो कि काफ़ अच्छे तरीके से उन्होंने की हुए ह अब यह लोग आपके music को कहां कहां पर upload करते हैं वो आप देख सकते हैं तो Apple Music पे, Spotify पे, Google Play पे, iTunes पे, Music Amazon पे और सहजाम पे इसी तरीके से Index Music और YouTube, Tiddles, Savan और बहुत कुछ बहुत सारे platform है जहां पर आपके जो music है उसको upload किया जाता है तो मेरे हिसाब से अपने इंडिया के YouTube और sound सबसे best है और Spotify भी काफी अच्छा है और iTunes भी तो अब बस ब्रेड़ाइं वेश्ट के जान लेते हैं कि कैसे अपन जो music है उसको अपना create करके sell कर सकते हैं तो उसके लिए आपको देखे करना किया है नीचे नीचे आपको option मिलेगा sell your music now का आपको यहाँ पे click करना है औ यहाँ से मैं किसी भी एक अकाउंट से आपर login कर लेता हूं तो यह मैंने यहाँ लोगिन कर लिया है तो यह देखी हमारे सामने कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन होके आगया और आप उपर देख पाओगे कि उपर आपको customer ID मिल रही है और customer ID के साथ-साथ आपको logout का option मिल रहा कि आपके जो song है उसको कितना देखा गया है कितना नहीं देखा गया है आपने song का promotion भी कर सकते हो इसी website के through और यहाँ पर album भी और यहाँ पर आपका channel का नाम आ गया जैसे मैंने channel का नाम टिक टोक हिंदी tutorial रखा हुआ था तो इसी company के अंडर वो music इस platform पे update किया जाएगा त तो यहाँ तक तो मेरे हिसाब से आपको कुछ भी दिक्कत नहीं आई होगी यहाँ तक इस बात को समझने में लेकिन आपको एक बात और बता दो किसके अदर आपको और feature मिलते हैं तो देखिए अब मान के चलो कि आपको अपना खुद का song यहाँ पे upload करना है तो यहाँ पे क्लिक क्लाउड और ड्रेग और ड्रोप फाइल्स बोल रहा है कि आप यहाँ पे जो अपनी फाइल्स है उनको पहले अप्लोड कर दीजिए तो आपने चाहिए कोई भी गाना बनाया हुआ है या फिर आप कोई भी गाना है उसको यहाँ पे upload कर सकते हो तो मैं कोई भी एक music यहाँ पे उठा लेता हूँ तो मैं देखता हूँ यहाँ पर मेरे पास कोई audio पड़ा होगा फोन में तो डीजिसनेक का मेरे पास एक फाइल है मेजन्टा रिडिम के नाम से मैं उसको यहाँ पे upload करके देखता हूँ I think कि यह operated है बट फिर भी try करते हैं कि यहाँ पे upload होता ह कि नहीं तो यहाँ पे देखिया आप upload होना start हो गया है तो मैं जल्दी से वीडियो को fast forward कर देता हूँ because it will take some time नहीं टाइम नहीं ले रहा है बहुत fast service है और अपने net की speed के हिसाब से काफी जल्दी इसने आप upload कर दिया है मेरे हिसाब से song यह 5-7 MB का होगा तो इसने upload कर दिय और उपर लिखा भी आ गया है you have uploaded one song लेकिन आप यह पर देख सकते हैं कुछ एक icon भी आ गया है इस icon को tap करके देखते हैं तो बोल रहा है required field is not filled तो इसका अपने को album है इसका नाम डालना पड़ेगा तो मैं डाल देता हूं my own के नाम से फिलाल इसका नाम because मैं इसको private रखने बहुत सारी देखत आपको जहलने पड़ सकती है तो मैंने album का name लिख दिया है और artist यहाप लिखेंगे यह सारी जीज़े बहुत ज़्यादा जरूरी है तो आपको 100% फिल करने पड़ेगी अगर मैं यहाप बात करूँ अलग लग जहन की copyright की तो copyright के अंदर आप जो है आप स्लेक्ट कर सकते हो कि आपके जो लेंग्वेज है वो कौन सी इसके अंदर आप रखने वाले हो सोंग की तो वह आपको फिल करने पड़ेगी यह सारे काम आप खुद करोगे यहाप यहाप करके नहीं दिखा रहा हूं रेलिस ड़ेट बहुत इंप्उटेट है अप जिस सािम पर अपने साउन को रेलिस करके चाहते हो आप यहाप कर दो अपने को अपर यहाप देखेगा ध्यांसे है उसके बाद अपने बहुत सारे अप्शी बचे हुए उनके बारे मैं देरे बताऊंग Zar darf तो प्लीज वीडियो को स्किप मत कीजिएगा उसके बाद आप आप देखिए आप अपने नाम लिख सकते हैं सोंग का कंपोजर ओथर ओडियो लेंगवेज और सब कुछ जो भी आप फिल करना चाहे हो है आप फिल कर सकते हैं लिरिक्स भी आप डालना चाहे तो यह आप आके पर little लिक्स है उनको भी लिख सकते है तो यह आपको सबी ऊप्षन देता है जो कि आप को एक प्रो म्यूजिक अप्रोडर में चाहिए होते हैं तो उसके बाद आप देख सकते हैं पर स्टोर्स एंड कौन्टर तो नो बोल्ड आई किस किस कंट्री में आपको अपना को select कर दियाया है इंडिया को select करने के बाद यहां पर अपने पास और बोप्शिन आएंगा तब अलग अलग देशियों के अंदर भी इसको upload कर सकते हो यहां पर आपके पास option आता है कि हाँ कहां कहां पर अपने music को upload करना चाहते हो iTunes Store हो गया, Amazon हो गया या फिर यह अलग अलग जगा दिखा रहा है Google हो गया, Sawan हो गया, Spotify हो गया Index Music हो गया, तो आप जहां पर भी अपने Song को Release करना चाहते हो सिरफ उसके पर आपके लिक कर दीजेगा इसकी मदद से क्या होगा कि आपका जो Song है उसके बाद आप चाहो तो इसको Save कर सकते हो और मैं आप एक Complete कर ही देता हूँ विकोज मेरे को भी Scanner और Editing नहीं करनी है तो यह देखिए, Album has been saved but seems to have error यह error इसलिए दिखा रहा है आपको बताता हूँ विकोज मैंने बहुत सारी चीजे फिल नहीं की है आप इन सभी चीजों को फिल करके यहां से पैसा कमा सकते हो इसके बारे मैं आपको further tutorial चीए तो आप में आप जरूर से comment करके बताना दोस्तों अगर आप अच्छा response देते हैं इस वीडियो पर तो मावफ के लिए बहुत ही कमाल की video और लेकर आने वाला हूँ आज किस वीडियो में दूस्तों इतना ही और बहुत जलन मिलता है किनें वीडियो में तब तक के लिए बने रियार इस चैनल के साथ ऐसे ओर वीडियो पाने के लिए और बाबाए टेक ज्यो